दोस्तों जिस तरह की दुनिया हम बनाना चाहते हैं उसके लिए साफ पानी मिलना बहुत जादा जरूरी है अच्छी बात ये है कि इस वक्त प्रिथवी पर भरपूर मातरा में साफ पानी उपलब्ध है जो हमारी सारी जरूरतें पूरी कर सकता है हाला कि खराब अर्थशास्त्र और बुर्यानी सुविधाओं की कमी की वजह से अभी तक सब जगा साफ पानी मुहया कराना मुम्किन नहीं हो सका है यही वजह है कि बच्चों समेत कई राखों लोग हर साल बीमारियों का शिकार होते हैं पानी की कमी और उसकी खराब क्वालिटी खान-पान, जन-जीवन और शिक्षा पर भी प्रभाव डालती है आकड़े बताते हैं कि आज लगभग दो अरब लोग खराब पानी पी कर खत्रों भरी जिन्दगी जीने को मजबूर हैं वहीं साल 2050 तक चार में से एक व्यक्ती साफ पानी की कमी की वजह से गंबीर बिमारी की चपेट में आ जाएगा हाला कि पहले के मुकाबले पानी की सप्लाई में काफी काम हुआ है दुनिया की आबादी के 90 प्रतिशत लोगों तक अब बहतर वाटर सप्लाईस द्वारा पानी पहुँच रहा है हाला कि अभी भी स्वच्छता और साफ पानी तक पहुँच बढ़ाने के लिए फ्रेश वाटर एको सिस्टम के मैनेजमेंट और स्वच्छता संबंदी सुविधाओं पर लोकल लेवल पर काम होना जरूरी है खासकर सबसहारन अफ्रीका, मध्य एशिया, दक्षिनी एशिया और पूर्वी एशिया के विकास शील देशों में करो फूर्वार आजनी स्याली सरवेक बद्पभाबा-खंदयों में झाल झाल